आखिरकार अब रूस ने भी भारत के पास उतार लिए हैं अपने युद्धपोत और युद्धपोतों के साथ पूरा का पूरा ग्रुप आया हुआ है। जानेंगे रूस अचानक से भारत के पास क्यों पहुंचा है। तो वहीं दूसरी तरफ सबसे बड़ी खबर, आखिरकार INS Chakra को डिसमेंटल कर दिया रूस ने और इसे स्क्रैप कर दिया। लेकिन भारत के लिए एक बड़ी समस्या खड़ी हो गई है। भारत अगर एक स्टेप आगे जा रहा है तो दो स्टेप पीछे जा रहा है, क्योंकि चाइना से लड़ने के लिए भारत को चाहिए होगी नेवी, और फिर भारत इस दिशा में क्या कर रहा है, जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। एक समय ना भारत का घमंड हुआ करता था, अहंकार हुआ करता था INS Chakra, लेकिन ये जो बना है ना, इसकी कहानी बड़ी अच्छी है और बड़ी अजीब भी है। हुआ ये कि रूस एक सबमरीन बना रहा था और रूस एक न्यूक्लियर पावर्ड अटैक सबमरीन बना रहा था उस समय उन्नीस सौ तिरानवे में। लेकिन उन्नीस सौ तिरानवे में दिक्कतें थी रूस के सामने बहुत, सोवियत संघ टूट कर बना था तो रूस को पैसे की भी दिक्कत हो रही थी। और उस वक्त भारत ने कहा था ठीक है आप ये सबमरीन बनाओ, हम आपको पैसे देते हैं। और उस वक्त एक एग्रीमेंट बना, जिस एग्रीमेंट में ये कहा गया कि जब ये रेडी हो जाएगा, पूरी तरीके से इसका परीक्षण हो जाएगा, तब ये भारतीय सेना को 10 साल की लीज पर दे दिया जाएगा। और ये भारत के लिए बहुत बड़ी बात थी। भारत अकेले सबमरीन तो नहीं बना सकता था और रूस को सबमरीन बनाने के लिए पैसे की जरूरत थी। समय पर पैसे मिल गए। उस समय इसका नाम था के वन फाइव टू नेरपा और 2008 में ये बनकर तैयार हुआ। अक्टूबर 2008 में रूस ने अपनी सेना में इसे शामिल किया, लेकिन शामिल करने से पहले 2008 में ही इसे जापान के सागर में नवंबर महीने में ले जाया गया कि एक सी ट्रायल लेते हैं। इसी सी ट्रायल के दौरान क्या हुआ, फायर सप्रेशन सिस्टम इसका दुर्घटनावश एक्टिवेट हो गया और 20 सिविलियन एक्सपर्ट इसमें मारे गए, नेवी के क्रू मेंबर मारे गए, 41 लोग इसमें घायल हुए। 2008 में इस सबमरीन के साथ एक बड़ी घटना हुई। उसके बाद फिर इसका ट्रायल हुआ, बार-बार इसका ट्रायल हुआ, चूंकि इस पे काफी पैसा लग चुका था। और आखिरकार रूसी नेवी ने इसे 2009 में अपनी सेना में शामिल कर लिया। 2009 के बाद ये काफ़ी लंबे समय तक इस्तेमाल होता रहा, लेकिन 2011 में ही इसे भारतीय सेना को दे दिया गया। कहा गया कि हमने बहुत बढ़िया से बहुत अच्छे से इसका ट्रायल लिया है, आप इसका इस्तेमाल करो। 2011 में ये भारत भारतीय सेना में आ गया। अब इसके लीज के समय पूरा होने के पहले ही जून 2021 में INS Chakra को देखा गया सिंगापुर स्ट्रेट में और तब ये माना गया कि ये लौटाने के लिए दे दिया है भारत ने। भारत ने इसे लौटा दिया और ये रूस के नेवल बेस व्लादिवोस्तोक पे पहुंच गया। क्यों लौटा दिया? तो कहा गया ये, और वो भी समय पूरा होने से पहले, तो कहा गया ये कि सबमरीन के साथ बहुत दिक्कतें आई, बाद में भी आई। 2008 में जो एक्सीडेंट हुआ उसके बाद 2017 में भी इसमें कुछ एक्सीडेंट हुआ। इसका सोनार डोम पूरी तरीके से क्षतिग्रस्त हो गया, जिसके बाद रूस की टीम यहाँ पहुंची और जब रूस की टीम यहाँ पहुंची तो उन्होंने यहाँ पर संयुक्त जांच किया और जांच में बताया कि इसको रिपेयर करने में जो खर्चा आएगा 20 मिलियन डॉलर का आएगा, करीब 125 करोड़ का आएगा। हालांकि अभी ये 2017 में बात हो ही रही थी। 2019 में फिर भी इसका इस्तेमाल किया गया। जब बालाकोट स्ट्राइक किया था भारत ने, तब वहां पे ये माना गया था कि पाकिस्तान ने अपने सबमरीन पीएनएस साद को भेज दिया है और पीएनएस साद से निपटने के लिए उस समय कैलवरी और INS Chakra को भेजा गया था। पर 2019 के बाद आखिरकार 2021 में इसे सौंप दिया गया रूस को। अब रूस इसके साथ क्या किया तो आपको बता दें, रूस ने इसके साथ यही किया कि रूस ने इसको डिसमेंटल कर दिया। रूस ने इस पूरे INS Chakra को, जो एक न्यूक्लियर सबमरीन थी, इसे स्क्रैप कर दिया। क्यों स्क्रैप कर दिया? क्योंकि रूस का मानना था कि अब ये काफी पुराना हो चुका है, ये डैमेज हो चुका है और डैमेज होने की वजह से अगर हम रिपेयर करने के लिए इसे बैठते हैं तो रिपेयर पर खर्चा आएगा अलग, और रिपेयर पर खर्चा के बाद ये भी होगा कि इसे मॉडर्न बनाने की बात आएगी और जब मॉडर्न बनाने की बात आएगी तो इस पर फिजूल का पैसा लगेगा और जब इसका बेस ही गड़बड़ है तो क्या ये ठीक हो पाएगा। और आपको बता दें, इसके साथ ही ये डील तो स्क्रैप हो गई। अब इसके बाद कहा जा रहा है कि भारत आगे क्या करेगा, क्योंकि भारत के लिए समस्या है। एक न्यूक्लियर पावर सबमरीन गई लीज पर, अगर भारत को चाहिए दूसरी तो भारत को या तो किसी देश से बात करनी होगी और भारत प्रोग्राम चला रहा है कि भारत खुद का सबमरीन बनाएगा, जो अभी तक बन नहीं पाया है। चक्र थ्री के लिए रूस से बात हुई थी और रूस ने कहा था 2026 तक मिल जाएगा, पर रूस Ukraine की जो लड़ाई चल रही है उसे देखकर ऐसा लग नहीं रहा है कि जल्दी ये मिलने वाला है। और इस वक्त नेवी की जरूरत कितनी है, नौसेना की जरूरत कितनी है, ऐसे समझ लीजिए आप कि दुनिया के देश एक्टिव हो रहे हैं और एक्टिव होने के साथ साथ खास तौर पर हिंद महासागर क्षेत्र में दुनिया के देशों का जमावड़ा लग रहा है। रूस का भी प्रशांत बेड़े के युद्धपोतों की एक टुकड़ी इन दिनों भारत दौरे पर है। ये टुकड़ी भारत के विशाखापत्तनम बंदरगाह पर पहुंची है। इस टुकड़ी में क्या क्या शामिल है तो आपको बता दें, रूसी प्रशांत बेड़े में शामिल विशालकाय पनडुब्बी रोधी जहाज एडमिरल ट्रिब्यूट्स और समुद्री टैंकर कई दूसरे युद्धपोत भी शामिल हैं। इसके लिए भारतीय नौसेना ने एक स्पेशल प्रोग्राम भी रखा, इनकी मेजबानी की, इनके लिए खेल कार्यक्रम, प्रोटोकॉल, सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन भी किया। कहा जा रहा है कि रूसी जहाज 20 नवंबर तक विशाखापत्तनम में रहेंगे। अब सवाल उठ रहा है कि रूस अपने प्रशांत बेड़े के एक टुकड़ी को यहाँ पर क्यों भेज रहा है? तो आपको बता दें, सोवियत संघ के समय ये जो बेड़ा था प्रशांत बेड़ा, इसका काम था हिंद महासागर और अरब सागर में सोवियत सेना का संचालन करना। उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ के पतन के बाद ये रूसी सेना के हाथ में आ गया और रूस ने इसका नाम प्रशांत बेड़े के रूप में ही इस्तेमाल किया। अब माना जा रहा है कि रूस एक बार फिर से हिंद महासागर में अपनी सेना को गश्त लगवा रहा है। क्यों गश्त लगवा रहा है? तो ये जो हिंद महासागर क्षेत्र है इस वक्त बहुत ज्यादा चर्चा में है, क्योंकि यहाँ पर अमेरिका, भारत, चीन, फ्रांस, जापान, ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन जैसे देश बहुत ज्यादा एक्टिव नजर आ रहे हैं। रूस कहीं ना कहीं इसमें पीछे नहीं रहना चाहता है, हिंद महासागर क्षेत्र में अपनी ताकत भी दिखलाना चाहता है। वैसे भारत के लिए सबसे बड़ी समस्या अभी न्यूक्लियर सबमरीन को लेकर है, क्योंकि भारत अभी इस पर काम भी शुरू नहीं कर पाया है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।